उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, सबसे पहला सवाल ये है कि इकाना स्टेडियम में शपथ ग्रहण समारोह की तैयारी हो रही है, लेकिन अखिलेश यादव ने कहा है कि हमारे ही बनाए स्टेडियम में शपथ लेने की तैयारी हो रही है।
अभी पहले कोई चीज़ की घोषणा होने दीजिए ना, उसके बाद उसके बारे में चर्चा की जाए। जब भी बहुत सारी चीज़ें हैं तो उत्तर प्रदेश पूरा यहाँ पे अंग्रेज कह देंगे तमाम इमारतें हैं वो मेरे समय में बनी थी, इस पर पिछली सरकारों ने क्यों किया? तमाम चीज़ें ऐसी थी जो कल्याण सिंह जी के समय में बनी थी, समाजवादी पार्टी के लोग उसमें कार्यक्रम कर रहे थे। बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो किसी और के समय रहा होगा। अब यहाँ पे पार्लियामेंट में लोग कहेंगे क्यों पार्लियामेंट कर रहे हैं, अंग्रेज लोग भी कह सकते हैं कि तो अंग्रेजों के समय बना था। मैं समझता हूँ इस प्रकार की चीज़ों का कोई अर्थ नहीं है।
सर, अखिलेश यादव लगातार जब से चुनाव हारे हैं आपके ऊपर मुखर हैं। कल अगर बात करें तो उन्होंने एक वीडियो पोस्ट किया जहां पे उनकी कार के आगे अगर बात करें तो सांड आ गया, उन्होंने लिखा सफ़र में चलना मुश्किल है लेकिन चला जाएगा।
सफ़र में चलना मुश्किल होगा तभी लोगों ने कहा होगा, लेकिन बीजेपी सबका सफ़र अच्छा हो कानून व्यवस्था के मामले में, आ, आ, जो अराजकता मुक्त उत्तर प्रदेश है उसके मामले में, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, सुरक्षा के क्षेत्र में, महिलाओं के सम्मान के क्षेत्र में रास्ता अच्छा और सुरम्य बने, इसके लिए सरकार काम करेगी। अब लोगों की राजनीतिक कठिनाइयों के रास्ते सुरम्य तो बीजेपी बना नहीं सकती, लेकिन बीजेपी जनता के लिए, उनकी सुख शांति समृद्धि के लिए जरूर रास्ता सुरम्य बनाएगी।
सर, अगर बात करें तो अब समाजवादी पार्टी ये भी कह रही है कि हम 304 सीटों पर बैलेट पेपर पे जीते लेकिन evm पे हार गए।
अब ये तो बहुत सारी हार के नए नए बहाने रोज आपको सुनने को मिलेंगे। मैं तो इनके बारे में केवल एक लाइन में कहना चाहूँगा कि अब विपक्ष को इतनी बार हार के बाद 2014, 17, 19 महापौर के चुनाव, जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव, उसके बाद फिर से 2022 का चुनाव, तो उनको हार की आदत बनाना पड़ेगा और हार सीखने का जो उनका जो क्रम है वो भी बढ़ेगा आगे। और मैं समझता हूँ कि उनको इसका अभ्यास करना चाहिए और हताशा निराशा के जीवन में जीने का जो उनका निरंतर जो जारी है उससे मुक्त होकर जो सकारात्मक चीज़ें हैं सरकार कर रही है, उत्तर प्रदेश के उन्नति के लिए जो सरकार काम कर रही है, उसमें उनको एक बेहतर विपक्ष के तरीके से विपक्ष को शामिल होना चाहिए। और जैसे अन्य लोकतांत्रिक देशों में होता है कि सरकार को विपक्ष उसकी नीतियों पे जो प्रदेश या देश को ठीक करने के लिए है उन पर समर्थन करते हैं। तो मैं यही कहूँगा विपक्ष को भी पाँच साल बाकी हैं। अब जो सरकार अच्छे काम कर रही है उसमें विपक्ष का सकारात्मक सहयोग हो।
सर, अब आगे आप लोगों का लक्ष्य क्या है, क्योंकि प्रचंड बहुमत मिल चुका है, अब सरकार गठन की तैयारियां भी हो रही है, तो आगे लक्ष्य क्या है?
प्रदेश को सर्वोत्तम प्रदेश बनाना, यूपी नंबर वन हो, इसके लिए काम करना।
सर, चूंकि कल आप लोगों की मैराथन बैठक भी हुई थी, संगठन की बैठक थी, तो उस पर ज़्यादा कुछ नहीं पूछेंगे, लेकिन क्या कुछ विशेष रहा कल की बैठक में?
नहीं नहीं, बैठकें तो रोज होती हैं, हफ्ते में भी होती हैं, महीने में भी होती हैं, साल में भी होती हैं। और जाहिर सी बात है कि ये एक बीजेपी की कार्य पद्धति का अंग है कि हम कोई भी कार्य एक सामूहिक निर्णय के आधार पर लेते हैं। ये परिवार की पार्टी नहीं है, ये यहाँ पर मैं नहीं है, यहाँ पर हम है, और हम के आधार पर हम सब मिलकर निर्णय लेते हैं कोई भी चीज़ को। तो सब एक दूसरे के विकल्प बनकर काम करते हैं और कोई भी जो निर्णय होता है उसको सामूहिक निर्णय के तौर पर लेते हैं।
कहा यह भी जा रहा है कि जो नया मंत्रिमंडल है उसमें सभी का समावेश देखा जाएगा, महिलाओं का, वरिष्ठों का, युवाओं का, और जो तमाम सारे टेक्नोक्रेट हैं, पढ़े लिखे हुए हैं, सभी का समावेश देखा जाएगा।
ये तो बीजेपी की कार्य पद्धति रही है। 2017 का हमारा मंत्रिमंडल देख लें, 2019 का केंद्र का मंत्रिमंडल देख लें, सभी में सभी वर्ग, सभी जाति, सभी संप्रदाय, सभी सभी प्रकार के अलग अलग क्षेत्रों में महारत हासिल किए हुए लोग हमारी जो कार्यों के प्रति निष्ठा के भाव के साथ करने की क्षमता रखते हैं। ऐसे लोगों का चुनाव चाहे जिस राज्य की बीजेपी की सरकार रही हो, उसमें यही विशेषता है, इसलिए हम बार बार लौट कर आते हैं। दूसरे दल बार बार लौट के क्यों नहीं आते? क्योंकि वो जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर आ, ना करके वो विशेष प्रकार के व्यक्ति विशेष के आधार पर चयन करते हैं। हम कार्य के आधार पर चयन करते हैं।
बीजेपी के बारे में ये भी कहा जाता है कि एक चुनाव खत्म नहीं होता, वो दूसरे चुनाव की तैयारी शुरू कर देती है। बाईस आप लोग जीत चुके हैं, प्रचंड बहुमत मिल गया है, सरकार के गठन की तैयारी है, तो क्या सरकार के गठन में 2024 की भी छाप देखने को मिलेगी, जिससे कि 2024 में जो कहा जाता है कि लखनऊ जो है दिल्ली का रास्ता तय करता है, तो लखनऊ तय करे?
देखिए, बीजेपी काम करने का क्रम को ब्रेक नहीं करती और तेजी के साथ हम काम करते जाते हैं। निचले स्तर पर हम काम करते जाते हैं और निचले स्तर पर काम करने का जो क्रम होता है वो हमको आगे ले जाता है और इसमें हम किसी प्रकार का व्युत्क्रम बीच में पैदा नहीं करते। और लगातार जो हम काम करने की हमारी आदत है उसको विपक्ष चुनाव की तैयारी के रूप में लेता है, जबकि ये चुनाव की तैयारी नहीं है, ये हमारा अभ्यास है काम करने का और इस काम के आधार पर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
सर, एक आखिरी सवाल है, होली का पर्व भी आया है और सरकार गठन का इंतजार भी हो रहा है, तो क्या कहेंगे?
चुनाव खत्म हो गया है, विपक्ष के सारे लोग, सारी जाति धर्म के लोग गले मिलें आपस में, उत्तर प्रदेश के सुनहरे भविष्य के लिए एक साथ चलने का संकल्प लें और चुनाव में जितनी बातें एक दूसरे के बारे में कही हैं उनको गले लग के कह दें कि बुरा ना मानो होली है, और सब चीज़ों का समाप्त करके उत्तर प्रदेश की प्रगति में अपने आप को एक साधारण नागरिक के रूप में सब लोग मिलकर इस उत्तर प्रदेश को सर्वोत्तम प्रदेश बनाएं। यही मैं कहूँगा कि होली की सभी को शुभकामनाएं।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी, जिनका कहना है कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत मिला है, जल्द ही सरकार का भी गठन होगा और जिस तरीके से अखिलेश यादव ने कहा है कि इकाना स्टेडियम में शपथ ग्रहण की समारोह तैयारी जो हो रही है वो उनके द्वारा निर्मित है, तो ये भी कहा गया है कि तमाम सारे ऐसी भी इमारत हैं जो बीजेपी ने बनवाए थे, उसका भी इस्तेमाल विभिन्न सरकारों ने किया है। रोशन वीरपाल के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।